आज हम बनाएंगे aloo gost recipe बहुत ही टेस्टी और कम टाइम में और कम मसाले में घर में सभी को पसंद आएगा। मैंने लिया है गोश्त, इसको साफ धो लिया है। आलू को छील के धो के काट लिया है। थोड़ा तेज़पत्ता लिया है, इसको धो लिया है। लकड़ी, लौंग छः, काली मिर्च, एक बड़ी इलायची, तीन छोटी इलायची। प्याज लिया मैंने दो बड़ी साइज़ की, पाँच छः हरी मिर्च लिया है, बीच से काट लिया है। गैस पे कुकर चढ़ाएंगे, तेल डालेंगे। तेल मेरा गर्म हो जाए, दो बड़ा चम्मच मैंने तेल डाला है। तेल को हाई फ्लेम पे गर्म करेंगे, फिर गैस की फ्लेम को लो कर देंगे। अब जो मैंने मसाला खड़ा निकाला है उसको डाल देंगे। मसाला मेरा थोड़ा चटकने लगे, उसके बाद प्याज हरी मिर्च को डाल देंगे। लाइट ब्राउन होने तक फ्राई करेंगे प्याज हरी मिर्च को। प्याज मेरी फ्राई हो गई है। एक कटोरी मैंने जिंजर गार्लिक पेस्ट लिया है, इसको डाल दिया है। अब कुछ मसाले ऐड करेंगे। एक छोटा चम्मच मैंने लिया है हल्दी पाउडर, गरम मसाला लिया है एक छोटा चम्मच, और मैंने आधा छोटा चम्मच काली मिर्च पाउडर, आधा छोटा चम्मच भुना ज़ीरा पाउडर लिया था, उसको भी डाल दिया है। अब मसाले को भून लेंगे। दो बड़ा चम्मच धनिया पाउडर डालेंगे, गोश्त को डाल देंगे। मसाले के साथ गोश्त को भूनेंगे। ढक्कन ढक के लो फ्लेम पे गोश्त को भून लेंगे। गोश्त और मसाला मेरा एक साथ भुन गया है। मैंने टमाटर काटा है, उसको डाल देंगे। मिक्स कर लेंगे, गोश्त में चला लेंगे। नमक डालेंगे टेस्ट अकॉर्डिंग, जितना आपको पसंद है। नमक डाल के गोश्त को भूनेंगे एक मिनट।
गोश्त मेरा अच्छे से भुन गया है। अब आलू डालेंगे। आलू डाल के गोश्त के साथ भुनेंगे दो मिनट। आलू और गोश्त मेरा भुन गया है, पानी डालेंगे जिससे मेरा गोश्त और आलू गल जाए। इतना डालेंगे मेरा गोश्त और आलू गल जाए और थोड़ा सालन रह जाए। चला लेंगे, थोड़ा और डालेंगे पानी। अब कुकर की लिड लगा देंगे। दो सीटी आने पे गैस की फ्लेम को लो कर देंगे। मेरा आलू गोश्त बन गया है टेस्टी चटपटा, कम टाइम में कम मसाले में, घर में सभी को पसंद आएगा। तो ऊपर से धनिया पत्ती डाल देंगे। अगर आपको मेरी आलू गोश्त की रेसिपी अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक, कमेंट्स और चैनल को सब्सक्राइब करिएगा। इस तरीके से बनाइए, घर में सभी को पसंद आएगा।